दोस्तों, मध्य प्रदेश स्कॉलरशिप योजना 2023-24 के नवीन आवेदन शुरू हो चुके हैं। तो यहाँ पर जिन्होंने भी प्रवेश 2023 में लिया था उन सभी के लिए, सभी कोर्सेज के लिए फ्रेश एप्लीकेशन स्टार्ट हो चुके हैं। तो इस वीडियो को आपको ध्यान से देखना है, क्योंकि आज के इस वीडियो में मैं आपको फ्रेश एप्लीकेशन का कंप्लीट प्रोसेस बताने वाला हूं, किस तरह से आप यहां पर स्कॉलरशिप के लिए एक नया आवेदन कर सकते हैं। सो फ्रेंड्स, एक नया एप्लीकेशन करने के लिए हमें सबसे पहले tribal dot M P dot G O V dot in की वेबसाइट पर आना होगा, यानी कि mptaas portal पर आना होगा। यहीं से हम एप्लीकेशन करेंगे। अब दोस्तों, इस पोर्टल पर आने के बाद सबसे पहले मैं आप सभी को बता दूं कि यहाँ पर देखिए आपसे यूजर आईडी पासवर्ड आपसे पूछ रहा है। तो अगर आपके पास mptaas का प्रोफाइल बना होगा तो आपके पास यूजर आईडी और पासवर्ड होगा, लेकिन अगर आपके पास mptaas profile नहीं है, आपने अभी तक नहीं बनाया है, तो सबसे पहले आपको काम यही करना है, आपको mptaas की प्रोफाइल बनाना है। कैसे बनाना है मैं आपको बता देता हूँ। यहाँ पर देखिए नीचे आपको ऑप्शन दिया गया है नया हितग्राही प्रोफाइल पंजीकरण, इस पर सिंपली आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद इसका एप्लीकेशन यहाँ पर ओपन हो जाएगा। डिटेल वीडियो देखने के लिए यहाँ पर आप ऊपर आई बटन पर क्लिक कर सकते हैं, या फिर इसका जो वीडियो का लिंक है मैंने डिस्क्रिप्शन में डाल दिया है, वहां पर क्लिक करके भी इसका वीडियो आप वॉच कर सकते हैं। इस पर मैंने पहले से एक डिटेल वीडियो बनाया हुआ है। तो अगर आपका प्रोफाइल बन चुका है तो उसके बाद आप किस तरह से एप्लीकेशन करेंगे वो मैं आपको बताऊंगा। अब यहाँ पर देखिए, अगर आपका प्रोफाइल बन चुका है तो आपको अपना यूजर आईडी और पासवर्ड और कैप्चा कोड डालकर सबसे पहले यहाँ पर आपको पोर्टल पर लॉगिन कर लेना है। लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको देखिए लेफ्ट हैंड साइड ऑप्शन मिलेगा पीएमएस का, सिंपली इस ऑप्शन पर आप क्लिक करेंगे। Then यहाँ पर आपको फर्स्ट ऑप्शन मिलेगा एप्लीकेशन अप्लाई, इस ऑप्शन पर आपको क्लिक कर देना है। उसके बाद आपके सामने इस तरह का पेज आएगा। अब यहाँ पर देखिए आपका जो शैक्षणिक वर्ष है 2023-24 आपको शो कर रहा है। अब यहाँ पर सबसे पहले आपको अपना एडमिशन ईयर, जिस ईयर में आपने एडमिशन लिया है वो यहाँ पर आपको सेलेक्ट करना है। तो यहाँ पर हम 23-24 सेलेक्ट करेंगे अगर आप फ्रेश एप्लीकेशन कर रहे हैं। उसके बाद एप्लीकेशन टाइप में यहाँ पर आपको फ्रेश वाला ऑप्शन सेलेक्ट करना है। Then last option आपको दिया गया कोर्स ईयर, तो यहाँ पर आप फर्स्ट ईयर सेलेक्ट करेंगे। उसके बाद आपको नीचे ऑप्शन दिया गया है गो फॉर अप्लाई, इस बटन पर आपको क्लिक करना है। एंड then next page में यहाँ पर आपका एप्लीकेशन ओपन हो जाएगा। अब यहाँ पर देखिए सबसे पहले आपको महाविद्यालय का राज्य का चयन करना है, तो यहाँ पर आप मध्य प्रदेश एंटर करेंगे। उसके बाद नेक्स्ट टाइम में आपसे पूछ रहा है महाविद्यालय के जिले का, तो यहाँ पर आपको अपने जिले का नाम सेलेक्ट कर लेना है। उसके बाद नेक्स्ट पूछ रहा है महाविद्यालय का नाम, तो यहाँ पर आपका कॉलेज का नाम आपको सर्च कर लेना है। तो यहाँ पर आप सर्च बॉक्स में जैसे ही लिखेंगे तो आपके कॉलेज का नाम आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए विश्वविद्यालय का नाम ऑटोमेटिक यहाँ पर आ चुका है। Then यहाँ पर आप नीचे आएंगे तो आपसे प्रवेश तिथि यानी कि एडमिशन डेट पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपको स्टेप पर क्लिक करना है और जिस डेट में आपने एडमिशन लिया था वो डेट यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। तो यहाँ पर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने देखिए कैलेंडर ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने ऊपर देखिए एक पॉपअप विंडो आएगा कंफर्मेशन का, तो इसको आपको ओके नहीं करना जब तक यहाँ पर आप डेट सेलेक्ट ना कर लें। तो यहाँ पर सबसे पहले आपको ईयर सेलेक्ट करना है, उसके बाद मंथ सेलेक्ट करना है, उसके बाद डेट सेलेक्ट करना है। उसके बाद इसको आप ओके कर देंगे तो यहाँ पर आपके देखिए जो डेट है वो नीचे आ चुकी है। उसके बाद यहाँ पर देखिए आपसे एडमिशन आईडी पूछ रहा है, तो यहाँ पर आपने जो ऑनलाइन फॉर्म भरा होगा, जिस जो भी कोर्स यहाँ पर आप कर रहे हैं उसका ऑनलाइन आपने काउंसलिंग किया होगा, उसका एडमिशन आईडी या फिर आपके पास यहाँ पर उसका फॉर्म होगा तो वहाँ पर आपको एप्लीकेशन नंबर देखने को मिल जाएगा। तो वो एप्लीकेशन नंबर यहाँ पर आपको एंटर कर देना है। उसके बाद आपको देखिए ऑप्शन दिया है गेट एडमिशन डिटेल्स, इस ऑप्शन पर आपको सिंपली क्लिक कर देना है। इस पर क्लिक करते हैं यहाँ पर देखिए आपके एडमिशन की पूरी डिटेल्स यहाँ पर ओपन हो जाएगी, जैसे कि आपका नाम, आपकी जाति, जन्म की तारीख, आपका जो एडमिशन ईयर है, कोर्स का नाम है, ब्रांच का नाम है, सब कुछ यहाँ पर ऑटोमेटिक आपका जो एडमिशन आईडी आपने डाली है उससे ये फैच कर लेगा। एंड then उसके बाद यहाँ पर देखिए आपको आय प्रमाण पत्र संलग्न करने का ऑप्शन दिया गया है, तो यहाँ पर आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट आय प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा। अब यहाँ पर मैं आपको बता दूं कि अगर आप ओबीसी के हैं, एससी के, तो यहाँ पर आपको आय प्रमाण पत्र अपलोड करना होगा। लेकिन अगर आप एसटी कैटेगरी के होंगे तो यहाँ पर आपका जो डिजिटल आय प्रमाण पत्र होता है उसका एप्लीकेशन नंबर बस आपको एंटर करना होता है, उसकी जो इशू डेट होती है वो यहाँ पर डाल देना होता है, जिसके बाद यहाँ पर आपका आय प्रमाण पत्र सबमिट हो जाएगा। लेकिन अगर आप ओबीसी और एससी के हैं तो यहाँ पर आपको अपना इनकम सर्टिफिकेट अपलोड करना होगा। तो डॉक्यूमेंट अपलोड करने के लिए आप ब्राउज वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। उसके बाद जहां पर भी आपने अपने डॉक्यूमेंट को सेव करके रखा हुआ है सिंपली उसको यहाँ से आप सेलेक्ट कर लेंगे। डॉक्यूमेंट सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पर ओके बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद नीचे आपको देखिए ऑप्शन दिया गया है सेव एंड नेक्स्ट, सिंपली यहाँ पर आप सेव एंड नेक्स्ट वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद ये आपसे पूछेगा कि आप एप्लीकेशन को सेव करना चाहते हैं, तो यहाँ पर आप हाँ वाले ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, जिसके बाद यहाँ पर आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। पूरी डिटेल्स आपको चेक कर लेना। उसके बाद आप स्क्रॉल कर नीचे आ जाएंगे। यहाँ पर आपको देखिए एक ऑप्शन दिया गया है, मैं घोषणा करता हूँ, तो यहाँ पर आपको चेक बॉक्स पर सिंपली टिक कर देना है। Then नीचे आपको ऑप्शन दिया गया सबमिट का, तो आप सबमिट की बटन पर क्लिक करेंगे। अगेन यहाँ पर आपसे पूछ रहा है कि आप स्कॉलरशिप के लिए एप्लीकेशन करना चाहते हैं, यहाँ पर आप हाँ वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। अगर एक बार में आपका एप्लीकेशन सबमिट नहीं हो रहा है तो आप एक दो बार इसको सबमिट करेंगे। अगेन यहाँ पर हाँ वाले ऑप्शन में क्लिक करेंगे। एक दो बार जैसे इसको आप सबमिट करेंगे तो आपका एप्लीकेशन सबमिट हो जाएगा। और यहाँ पर आपको सामने पॉपअप विंडो में दिखाने लगेगा कि आपकी जो एप्लीकेशन की डिटेल्स हैं वो ऑलरेडी यहाँ पर सेव हो चुकी हैं, जिसका मतलब है कि आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर कंप्लीट हो चुका है। अब यहाँ पर आप इसको प्रिंट कर सकते हैं। इसका स्टेटस चेक करने के लिए आपको अगेन यहाँ पर देखिए लेफ्ट हैंड साइड पीएमएस वाले ऑप्शन पर चले जाना है। उसके बाद नेक्स्ट ऑप्शन यहाँ पर आपके सामने आएगा एप्लीकेशन स्टेटस सेकंड वाला, तो यहाँ पर इस ऑप्शन पर आपको क्लिक करना है, जिसके बाद जो एप्लीकेशन आपने किया है उसका स्टेटस यहाँ से आप देख सकते हैं। देखिए यहाँ पर आपका application number, application type, applied date सब कुछ यहाँ पर दिखा रहा है। अब इस एप्लीकेशन को प्रिंट करने के लिए आपको देखिए यहाँ पर स्क्रॉल बार दिया हुआ है, तो आपको स्क्रॉल कर कर राइट हैंड साइड चले जाना है, जहां पर सबसे लास्ट में आपको देखिए ऑप्शन मिल जाएगा प्रिंट एप्लीकेशन का। सिंपली इस ऑप्शन पर आप क्लिक कर देंगे, जिसके बाद आपका जो एप्लीकेशन है वो यहाँ पर आप प्रिंट कर सकते हैं। इस तरह से आपका प्रीव्यू आ जाएगा। उसके बाद यहाँ पर आप स्क्रॉल कर नीचे आ जाएंगे, यहाँ पर आप प्रिंट बटन में क्लिक करके अपने एप्लीकेशन का प्रिंट आउट ले सकते हैं। अब इस एप्लीकेशन को आपको प्रिंट आउट ले लेना है। उसके बाद सारे डॉक्यूमेंट जो कि आपके ऑनलाइन लगे थे सबकी फोटोकॉपी लगाकर आपको अपने कॉलेज में सबमिट करना होगा, तभी यहाँ पर आपका जो एप्लीकेशन है वो कंप्लीट हो पाएगा। तो इस तरह दोस्तों यहाँ पर आप फ्रेश एप्लीकेशन के लिए अप्लाई कर सकते हो। उम्मीद है कि आपको ये पूरा प्रोसेस समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर कोई डाउट है, कोई प्रॉब्लम आप फेस कर रहे हैं तो आप कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो कैसा लगा ये भी मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो वीडियो को लाइक कर दीजिए और आगे भी अगर ऐसे इन्फॉर्मेटिव वीडियोस देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, ताकि जब भी कोई वीडियो मैं लेकर आता हूँ तो आपको सबसे पहले इसका नोटिफिकेशन मिल सके।